नमस्कार दोस्तों, सर्दियों के सीज़न में हमें अपने गुड़हल के पौधे की कुछ ज़्यादा ही देखरेख करनी पड़ती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि सर्दियों के सीज़न में हमें अपने गुड़हल के पौधे में कौन सा fertilizer देना चाहिए, पौधे की किस तरह से केयर करनी चाहिए, जिससे सर्दियों में भी हमारा गुड़हल का पौधा फूलों से भरा रहे। तो स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल Green Garden पर, और मैं हूं आपका दोस्त संदीप। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मैं वीडियो की शुरुआत किए देता हूं। दोस्तों, गुड़हल एक बहुत ही बेहतरीन फूल देने वाला पौधा है। गर्मियों के सीज़न में आपने देखा ही होगा कि गुड़हल के पौधे पर कितने सुंदर सुंदर फूल आते हैं और ये कई कलरों में भी पाया जाता है। लेकिन विंटर सीज़न में हमारा गुड़हल का पौधा डोरमेसी में चला जाता है और ये फ्लावरिंग कम कर देता है। फूलों का साइज़ है वो भी छोटा होने लगता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा सीक्रेट fertilizer शेयर करने वाले हैं जिससे आपका गुड़हल का पौधा फूलों से भर जाएगा और जो फूलों का साइज़ है वो भी बड़ा होने लगेगा। तो चलिए फिर मैं आपको fertilizer भी बना करके दिखाई देता हूँ, लेकिन उससे पहले हम अपने गुड़हल के पौधे की कुछ केयर एंड टिप्स के बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, गुड़हल एक हैवी फीडर प्लांट है। अगर इस पौधे को समय पर खाद और पानी ना दिया जाए तो ये फ्लावरिंग कम कर देता है, चाहे कोई भी सीज़न हो। अगर इस पौधे को समय पर खाद और पानी मिलता रहेगा तो ये पूरे साल फ्लावरिंग करेगा। आप गुड़हल के पौधे में कोई भी ऑर्गेनिक fertilizer डाल सकते हैं। तो चलिए फिर हम इसकी सोइल मीडिया के बारे में भी कुछ जाने लेते हैं। दोस्तों, मैं अपने गुड़हल के पौधे की सोइल मीडिया हमेशा ही ऐसी रखता हूँ। इसमें मैंने दो दिन पहले ही गुड़ाई की हुई थी और ये देखिए मिट्टी पूरी तरह से भुरभुरी बन गई है। अब ये fertilizer देने योग्य बन गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर हम fertilizer को भी बना करके आपको दिखाई देते हैं। जब भी आप अपने गुड़हल के पौधे में कोई भी खाद या fertilizer दें तो सबसे पहले आपको अपने गुड़हल के पौधे की गुड़ाई करनी है और फिर उसे आपको 24 घंटे के लिए धूप में छोड़ देना है, जिससे आपके गुड़हल के पौधे की जो मिट्टी है वो इस तरीके से ड्राई हो जाए, सूख जाए। उसके बाद ही आपको अपने गुड़हल के पौधे में कोई भी fertilizer या फिर खाद देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम fertilizer को भी बना करके दिखाई देते हैं आपको। दोस्तों, fertilizer बनाने के लिए मैंने इस बकेट में चार लीटर ताज़ा पानी लिया हुआ है, ये देखिए।
और दूसरी चीज़ हमने ली हुई है मस्टर्ड केक, यानी कि सरसों की खली। इसमें बहुत सारे मूल्य तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हैं, खास करके गुड़हल के लिए। ये मैंने 50 ग्राम ली हुई है। तो चलिए फिर मैं इसे पानी में अच्छे से डाले देता हूँ। और दूसरी चीज़ हमने ली हुई है जायगरी, यानी कि गुड़। ये भी, इसमें भी बहुत सारे मूल्य तत्व पाए जाते हैं। ये भी हमारे पौधे के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलिए फिर मैं इसे भी पानी में डाले देता हूँ, जिससे ये पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए और fertilizer बन करके रेडी हो जाए। दोस्तों, अब हमें वेट करना होगा कम से कम 24 घंटे का। तो चलिए फिर 24 घंटे की अपडेट के साथ मिलते हैं। हर दो तीन घंटे बाद आप एक लकड़ी की सहायता से इसे इस तरीके से चलाते रहिए, जिससे ये पानी में जल्दी से डाइल्यूट हो जाए, मिक्स हो जाए। तो चलिए अपडेट के साथ मिलते हैं। दोस्तों, ये पूरे 24 घंटे बाद का अपडेट है और हमारा fertilizer बनकर के तैयार हो गया है। ये देखिए, इस fertilizer को अगर आप अपने गुड़हल के पौधे में डालते हैं तो फ्रेंड्स आपका भी गुड़हल का पौधा फूलों से भर जाएगा, चाहे कोई भी सीज़न हो। तो चलिए फिर मैं आपको इस fertilizer को अपने गुड़हल के पौधे में भी डाल करके दिखाई देता हूँ किस तरीके से आपको अपने गुड़हल के पौधे में इस fertilizer को डालना है। तो फ्रेंड्स, ये है मेरा वो गुड़हल का पौधा। तो चलिए मैं इसमें अच्छे से fertilizer डाल दे देता हूँ। इस fertilizer से आपके गुड़हल के पौधे पर फूल तो ज़्यादा आएंगे ही और पौधा काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ भी करेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको अपने गुड़हल के सभी पौधों में इस fertilizer को अच्छे से डाल देना है, जैसा कि मैंने अपने गुड़हल के पौधे में fertilizer अच्छे से डाल दिया है। ये देखिए।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। तो फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ किसी नई टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.